नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Sonad study point के ऊपर। बात करेंगे चिकित्सा विभाग की। जैसा कि आपको पता है, आठ केडर की जो भर्तियां प्रक्रियाधीन है, वो भर्तियां उनमें से सात केडर की जो भर्तियां हैं अपने अंतिम चरण में पहुंच चुकी है। उसके अलावा आपकी जो फार्मासिस्ट भर्ती है उसकी अभी तक provisional list जारी नहीं हुई है। तो इसको लेकर के विश्वजीत मित्रा जी ने कल ट्वीट किया है कि कल से फार्मासिस्ट भर्ती के सभी साथी अनिश्चितकाल धरना पर बैठेंगे। तो ये विश्वजीत मित्रा ने ट्वीट करके बताया कि सीफू के आगे जो फार्मासिस्ट बाई है वो उनकी provisional list जारी नहीं होने के कारण अनिश्चितकाल धरने पर बैठने वाले हैं फार्मासिस्ट भाई। इसके अलावा जो दूसरी आपकी न्यूज है, कर्मचारी चयन बोर्ड भर्ती में बढ़ाए गए पद अब रीओपन नहीं होगी आवेदन प्रक्रिया। पद बढ़ाने के बाद भी नहीं बदलेगी संविदा नर्स और महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता की परीक्षा की तारीख। सीएचओ भर्ती परीक्षा भी होगी तय समय पर। सीएचओ भर्ती परीक्षा पेपर लीक के कारण रद्द हो गई थी, अब सरकार इसमें भी पद बढ़ाए बढ़ाए हैं। इससे इस भर्ती में तीन हजार पाँच सौ इकतीस पद थे, अब इसमें नौ सौ तिरसठ पद बढ़ाकर पदों की संख्या चौवालीस सौ चौरानवे कर दी है। लेकिन अब ये बढ़ोतरी भी पचास पचास फीसदी से कम है, इसमें केवल सत्ताईस पॉइंट सत्ताईस फीसदी ही पद बढ़ाए गए हैं। ऐसे में इस भर्ती में भी आवेदन रीओपन नहीं होंगे। बोर्ड ने परीक्षा रद्द करने के बाद इस परीक्षा तिथि तीन मार्च तय की है। सरकार ने लगातार तीनों भर्तियों में पद बढ़ाने की मांग कर रहे थे। भाजपा सरकार आते ही तीनों भर्तियों में पद बढ़ाने की घोषणा कर दी। अब परीक्षा तिथियों में भी इस किसी प्रकार का बदलाव किए बिना अभ्यर्थियों को भी, नए अभ्यर्थियों को भी मौका देना चाहिए। भरत बेनीवाल। किसी भी भर्ती में बढ़ाए गए पदों की संख्या पचास फीसदी से ज़्यादा नहीं है, इसलिए आवेदकों की प्रक्रिया रीओपन नहीं होगी। तीनों ही परीक्षाएं निर्धारित तिथियों पर होगी, इसलिए अभ्यर्थी अपनी तैयारी जारी रखे। आलोक राज अध्यक्ष। तो दोस्तों, जब पचास फीसदी से ज़्यादा पद बढ़ते हैं तो तब फॉर्म रीओपन होते हैं, इसलिए आपके जो फॉर्म है रीओपन नहीं होंगे, ये कहना है आलोक राज जी का, जो कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष है, उनका कहना है। तो ये आपके लिए दो महत्वपूर्ण बात थी कि आज से फार्मासिस्ट भाई धरने पर बैठेंगे। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।